Go go go! फंस जाता तू।
अरे मैं इनको कंफ्यूज करने के लिए मरने की एक्टिंग कर रहा था। ओके।
देख कैसे मर रहे हैं तेरी एक्टिंग देख के।
के मौके पर रिलीज हुई सुपरस्टार Akshay Kumar और Tiger Shroff की एक्शन पैक्ड फिल्म Bade Miyan Chote Miyan ने सिनेमाघरों में पांच दिनों के अंदर ही 100 करोड़ रुपए का आंकड़ा पार कर दिया है। वहीं दूसरी तरफ ajay devgan की स्पोर्ट ड्रामा फिल्म Maidaan ने भी पांच दिनों में दुनिया भर से ठीक ठाक कमाई कर ली है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Maidaan और Bade Miyan Chote Miyan के पांच दिनों के world wide box office collection के बारे में और जानेंगे दोस्तों इन दोनों में से किस फिल्म ने दुनिया भर में सबसे ज्यादा कमाई की। तो चलिए शुरुआत करते हैं, देखते रहिएगा पूरा वीडियो, साथ ही साथ कमेंट करके बताइएगा कि ajay devgan की Maidaan और Akshay Kumar की Bade Miyan Chote Miyan में आपको कौन सी फिल्म सबसे बेस्ट लगी। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात करें मास महाराजा ajay devgan के स्पोर्ट ड्रामा फिल्म Maidaan के बारे में, जिस फिल्म को डायरेक्ट किया है अमित शर्मा ने और इस फिल्म में ajay devgan के साथ में प्रियामणि और गजराज राव हमें देखने को मिले हैं। बताना चाहूंगा दोस्तों फिल्म ऑफिशियली 11 अप्रैल यानी कि ईद के दिन रिलीज हुई थी, लेकिन इस फिल्म के पेड प्रीव्यू शोज एक दिन पहले यानी कि 10 अप्रैल को ही रख दिए गए थे, जहां पर फिल्म को जो रिस्पॉन्स मिला था वो पूरी तरह से पॉजिटिव था। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि इस फिल्म को जितने भी रिव्यूज मिले हैं वो पूरे के पूरे रिव्यूज पूरी तरह से शानदार और पॉजिटिव है, फिर चाहे वो क्रिटिक्स के हो या पब्लिक के हो। और दोस्तों सही मायने में Maidaan फिल्म 2023 की और बॉलीवुड की अब तक की जितने भी स्पोर्ट ड्रामा फिल्में हैं उन सब में कहीं ना कहीं एक बेस्ट फिल्म साबित हो चुकी है। लेकिन दोस्तों जहां फिल्म की सभी लोग भर भर के तारीफें कर रहे हैं, लेकिन बात की जाए बॉक्स ऑफिस की तो यह फिल्म बॉक्स ऑफिस पर उतनी ज्यादा कमाई नहीं कर पाई जितनी अच्छी ये फिल्म है। जी हां दोस्तों, जब फिल्म के अर्ली रिव्यूज आए थे और सभी ने फिल्म की तारीफें की थी तो मुझे लगा था कि ajay devgan इसी साल शैतान के बाद में Maidaan भी बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी सक्सेस फिल्म देंगे, लेकिन दोस्तों इस फिल्म के कलेक्शन ने कहीं ना कहीं ajay devgan के फैंस और इस इंडियन सिनेमा फैन मुझे भी काफी ज्यादा निराश कर दिया है, क्योंकि दोस्तों मैं सच में चाहता था कि Maidaan फिल्म बॉक्स ऑफिस पर शानदार कमाई करे, लेकिन दोस्तों हमारी इंडिया की ऑडियंस ने इतनी अच्छी फिल्म को सपोर्ट नहीं किया, जिसके चलते ही इस फिल्म के जो बॉक्स ऑफिस कलेक्शन है वो वीकेंड में तो कम रहे, साथ ही साथ वीकडेज आते ही वे फिल्म के कलेक्शन उतने ज्यादा नहीं रह पाए। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें यहां पर Maidaan के अब तक के यानी कि पांच दिनों के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, तो दोस्तों ajay devgan की Maidaan फिल्म ने अपने पहले दिन इंडिया से नेट कलेक्शन सात करोड़ पच्चीस लाख रुपए का किया था। वही दूसरे दिन इस फिल्म के कलेक्शन में एक बड़ी गिरावट आई थी। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि फिल्म का जो सेकंड डे यानी कि फर्स्ट फ्राइडे का नेट कलेक्शन है वो इंडिया में सिर्फ दो करोड़ अस्सी लाख रुपए का रहा। लेकिन दोस्तों तीसरे दिन था सैटरडे और सैटरडे के दिन हाफ हॉलीडे होने की वजह से इस फिल्म के कलेक्शन में एक दुगनी उछाल आई और फिल्म ने दूसरे दिन से डबल कमाई तीसरे दिन की, क्योंकि फिल्म का जो तीसरे दिन का इंडिया नेट कलेक्शन है वो पांच करोड़ पैंसठ लाख रुपए का रहा।
हालांकि दोस्तों चौथे दिन था संडे और लग रहा था कि भैया संडे के दिन तो ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरह से धमाका कर देगी, लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म के जो चौथे दिन के कलेक्शन है उसमें एक बड़ी ग्रोथ तो देखने को मिली, लेकिन उतनी ज़्यादा नहीं जितनी मुझे उम्मीद थी। और इस फिल्म ने चौथे दिन यानी कि अपने संडे इंडिया नेट कलेक्शन सात करोड़ पैंतीस लाख रुपए का किया। हालांकि दोस्तों आज है मंडे यानी कि वर्किंग डे और आज से फिल्म के कलेक्शन काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुके हैं, क्योंकि दोस्तों पिछले चार दिनों से लंबी छुट्टियां चल रही थी, जिसके चलते फिल्म को हॉलीडेज की वजह से अच्छे खासे कलेक्शन मिल रहे थे। लेकिन दोस्तों आज से वर्किंग डे शुरू हो गए और फिल्म के टिकट रेट्स भी आज से कम कर दिए गए हैं, जिसके चलते ही फिल्म की कमाई आज काफ़ी ज़्यादा नीचे चली गई। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर टिकट रेट कम होने के बावजूद भी फिल्म को जो मॉर्निंग शोज में ऑक्यूपेंसी मिली है वो कल के मुकाबले 50% ड्रॉप हो गई है। तो दोस्तों जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक Maidaan फिल्म अपने पांचवें दिन यानी कि मंडे इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है तीन करोड़ दस लाख रुपए। और इसी के साथ दोस्तों Maidaan फिल्म का शुरुआती पांच दिनों के अंदर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन 26 करोड़ 15 लाख रुपए का हो चुका है, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन 31 करोड़ 11 लाख रुपए। अब दोस्तों आपको बता दें कि यहां पर Maidaan फिल्म को ओवरसीज मार्केट यानी कि विदेशों में 1600 स्क्रीन पर रिलीज किया गया था, जहां पर लग रहा था कि फिल्म विदेशों से एक तगड़ी कमाई कर जाएगी। लेकिन दोस्तों यहां पर Maidaan फिल्म ने अभी तक ओवरसीज मार्केट से सिर्फ सात करोड़ बयालीस लाख रुपए की कमाई की है। और इसी के साथ दोस्तों Maidaan का जो पांच दिनों का world wide box office collection है वो हो चुका है अड़तीस करोड़ तिरपन लाख रुपए। जी हां दोस्तों, फिल्म पांच दिनों में दुनिया भर से सिर्फ अड़तीस करोड़ तिरपन लाख रुपए की कमाई कर पाई। अब दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म का बजट डेढ़ सौ करोड़ रुपए का है और फिल्म को हिट होने के लिए कम से कम बजट से कहीं ज्यादा कमाई करना होगी। तो अब दोस्तों देखते हैं कि एक दो हफ्ते तक तो बॉलीवुड की कोई नई फिल्म नहीं है, तो ये फिल्म आने वाले दिनों में बॉक्स ऑफिस पर कैसा होल्ड बना के रखती है और इस फिल्म का जो लाइफ टाइम कलेक्शन है वो आखिर कहां तक जाता है। हालांकि दोस्तों फिर से बोल दो, फिल्म काफी अच्छी है, तो उम्मीद करते हैं कि ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एक बड़ी सक्सेस हो जाए। वहीं पर दोस्तों अब अगर बात की जाए फिल्म Bade Miyan Chote Miyan के बारे में, अली अब्बास जफर के डायरेक्शन में बनी एक्शन पैक्ड फिल्म Bade Miyan Chote Miyan, जिस फिल्म में हमें देखने को मिले थे legendary action superstar Akshay Kumar और उनके साथ नजर आए थे एक्शन के नए यंग स्टार यानी कि Tiger Shroff. इस फिल्म के विलन थे यहाँ पृथ्वीराज सुकुमारन। वहीं इस फिल्म में हमें सोनाक्षी सिन्हा, मानुषी चिल्लर और अलाया एफ भी देखने को मिली थी। अब दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पर Bade Miyan Chote Miyan फिल्म 11 अप्रैल यानी कि ईद के दिन रिलीज हुई थी और इस फिल्म को रिलीज होते ही पब्लिक की तरफ से जो रिस्पॉन्स मिला था वो तो काफी बढ़िया था, लेकिन दोस्तों कहीं ना कहीं क्रिटिक्स ने फिल्म की जमकर बुराई की थी, जबकि फिल्म अच्छी है लेकिन क्रिटिक्स को क्या पता क्या हो गया था कि अच्छी खासी फिल्म की भी उन्होंने बुराई की। तो दोस्तों यहाँ पर क्रिटिक्स के नेगेटिव रिव्यूज की वजह से कहीं ना कहीं Bade Miyan Chote Miyan के कलेक्शन में एक बड़ा डेंट आया। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म के कलेक्शन में इंडिया तुम में तो थोड़े कम रहे, लेकिन फिल्म के जो विदेशों के कलेक्शन हैं वो पहले दिन से लगाकर पांचवें दिन तक काफ़ी बढ़िया आते जा रहे हैं, जिसे देखकर एक बात अच्छी लग रही है कि भैया चलो यह फिल्म इंडिया में ज़्यादा कमाई नहीं कर पा रही तो कोई बात नहीं, लेकिन विदेशों से तो फिल्म का कलेक्शन पूरी तरह से रिकॉर्ड तोड़ आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले तो आपको यह बता दें कि Bade Miyan Chote Miyan बॉलीवुड की फिल्म है, लेकिन इस फिल्म को हिंदी के अलावा तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ा यानी कि साउथ की जितनी भी भाषाएं हैं ना उन सब में डब करके रिलीज किया है। लेकिन दोस्तों फिल्म को जो मैक्सिमम कलेक्शन मिले हैं वो सिर्फ है हिंदी वर्जन के, मतलब कि साउथ की फिल्में हमारे हिंदी में रिलीज होती है तो हमारी हिंदी ऑडियंस साउथ फिल्मों को बहुत सपोर्ट करती है। लेकिन कहीं ना कहीं Bade Miyan Chote Miyan जो कि एक हिंदी फिल्म है, लेकिन इस फिल्म को साउथ लैंग्वेजेस से कोई भी सपोर्ट नहीं मिला। फिर भी दोस्तों यहाँ पर Bade Miyan Chote Miyan ने सिर्फ हिंदी मार्केट से ही अच्छी खासी कमाई कर ली और इसी तरह अगर फिल्म के कलेक्शन आने वाले दिनों में भी बढ़िया आते रहे तो ये मूवी बॉक्स ऑफिस पर लंबी चल सकती है और फिल्म का फाइनल Box office collection जितने भी क्रिटिक्स हैं जिन्होंने फिल्म को नेगेटिव रिव्यूज दिए हैं उन सबका मुंह बंद कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों आप सबको पता है कि अभी आने वाले दो हफ्ते तक बॉलीवुड की कोई भी नई फिल्म रिलीज नहीं होगी, तो आने वाले दो हफ्तों तक यहां पर Bade Miyan Chote Miyan और Maidaan का ही बॉलीवुड के बॉक्स ऑफिस पर पूरी तरह से राज रहने वाला है। लेकिन इस वक्त अगर बात करें Bade Miyan Chote Miyan के पांच दिनों के टोटल Box office collection के बारे में, तो दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म ने अपने पहले दिन all India net collection 16 crore रुपए से भी ज्यादा का किया था, लेकिन दूसरे दिन इस फिल्म के कलेक्शन में साठ परसेंट का ड्रॉप आ चुका था और फिल्म ने second day India net collection सिर्फ सात करोड़ साठ लाख रुपए का किया। हालांकि तीसरे दिन सैटरडे था तो इस फिल्म के कलेक्शन में भी एक अच्छी ग्रोथ आई और फिल्म ने तीसरे दिन इंडिया नेट कलेक्शन आठ करोड़ बहत्तर लाख रुपए का किया। अब दोस्तों चौथे दिन संडे था तो यहां पर संडे के दिन Bade Miyan Chote Miyan के कलेक्शन में भी एक ग्रोथ देखने को मिली और फिल्म ने अपने चौथे दिन यानी कि संडे इंडिया नेट कलेक्शन किया दस करोड़ पच्चीस लाख रुपए। अब नजर डाली जाए इस फिल्म के आज यानी कि पांचवें दिन के कलेक्शन तो दोस्तों आपको बता दें कि Bade Miyan Chote Miyan फिल्म को जो अपने पांचवें दिन मॉर्निंग वाले शोज में ऑक्यूपेंसी मिली है ना, वो चौथे दिन के मुकाबले पचपन से अट्ठावन परसेंट ड्रॉप हो चुकी है। हालांकि आफ्टरनून, इवनिंग और नाइट शोज की जो बुकिंग है वो भी कल के मुकाबले फिफ्टी परसेंट नीचे आ गई है। हालांकि इसमें कोई हैरान होने वाली बात नहीं है क्योंकि आज मंडे है यानी कि वर्किंग डे, तो आज से सभी फिल्मों के कलेक्शन कम हो जाते हैं, इसलिए यहां पर कोई ज़्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। तो दोस्तों जो रिपोर्ट अभी तक आई है उसके मुताबिक Bade Miyan Chote Miyan फिल्म अपने पांचवें दिन यानी कि मंडे इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है चार करोड़ पचास लाख रुपए। और इसी के साथ दोस्तों Bade Miyan Chote Miyan का शुरुआती पांच दिनों के अंदर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन सैंतालीस करोड़ चौदह लाख रुपए का हो चुका है, तो इंडिया ग्रोस कलेक्शन चौपन करोड़ पिचासी लाख रुपए। अब अगर बात करें दोस्तों इस फिल्म के ओवरसीज कलेक्शन यानी कि विदेशी कमाई की, तो दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म ने विदेशी मार्केट में पूरी तरह से धमाका कर रखा है और ये फिल्म विदेशों से अभी तक टोटल ग्रोस कलेक्शन अड़तालीस करोड़ तेईस लाख रुपए का कर चुकी है।
और
इसी के साथ दोस्तों Bade Miyan Chote Miyan फिल्म का शुरुआती पांच दिनों में जो world wide box office collection है वो एक सौ दो करोड़ अंठानवे लाख रुपए का हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, फिल्म पांच दिनों में दुनिया भर से एक सौ दो करोड़ अंठानवे लाख रुपए की कमाई कर रही है। तो दोस्तों पांच दिनों में तो फिल्म ने सौ करोड़ का आंकड़ा पार कर दिया है। अब देखते हैं कि ये फिल्म आने वाले समय में और कितनी अच्छी कमाई कर पाती है। हालांकि दोस्तों अभी कुछ दिनों के बाद फिर से छुट्टियां आएगी तो शायद ये फिल्म हॉलीडेज में फिर से एक बड़ा कलेक्शन कर सकती है, लेकिन देखना यह है कि इस फिल्म का जो फाइनल कलेक्शन है वो कहां तक जाता है। हालांकि दोस्तों अगर आपने Maidaan और Bade Miyan Chote Miyan दोनों ही फिल्में देखी, इसमें से आपको सबसे बेस्ट फिल्म कौन सी लगी, Maidaan या Bade Miyan Chote Miyan?
तो ही।
कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और daily box office collection videos देखने के लिए आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें अपना और अपने माता पिता का। जय हिंद, वंदे मातरम।